नमस्ते साथियों, प्लीज सिट डाउन में फिर से आपका स्वागत है। आपको याद होगा पिछली बार जब हम लोग बात कर रहे थे तो मैंने यह बातचीत की थी कि हम आसपास के ताज़ा घटनाक्रम से अपने मतलब की चीज़ों को निकालेंगे और उनका विश्लेषण करेंगे। आज का वीडियो भी उसी क्रम में आपके सामने है। पिछले कुछ दिनों में जो महत्वपूर्ण घटनाक्रम राष्ट्रीय स्तर पर हुए हैं उनमें से एक के बहाने मैं आपसे कुछ बातचीत करना चाह रहा हूं। आपने नोटिस किया होगा कि राजनीतिक तौर पर भारत की तमाम या बहुत सारी विपक्षी पार्टियां एक साथ आई हैं और उन्होंने एक alliance तैयार किया है। यह alliance I N D I A, जिसे आप एक्रोनिम के तौर पे INDIA बोल रहे हैं, इस रूप में उसका पूरा नाम सामने आया है, Indian National Developmental Inclusive Alliance. अब जाहिर है कि राजनीति में ये सब चीज़ें होती हैं और हम उम्मीद करते हैं कि देश का लोकतंत्र समर्थ लोकतंत्र है और वह इच्छित परिणाम लेकर आएगा, लेकिन वह अलहदा बात है। मैं इस alliance के नाम के माध्यम से जिस बिंदु पर आज आपसे बात करना चाह रहा हूं उस पर हम लोगों ने पहले भी बातचीत की है, लेकिन इस संदर्भ में यह पहली बार हो रही है। इससे पहले alliance यूपीए था, एनडीए था और राजद हैं और अन्य अलग-अलग alliance बनते रहे हैं। लेकिन इस alliance में जो एक महत्वपूर्ण बात है जिस पर मैं आपका ध्यान चाहता हूं वह है INDIA का दूसरा वाला आई, यानी कि इंक्लूसिव। पहली बार भारतीय राष्ट्रीय राजनीति में inclusion को एक केंद्रीय नीति या एक केंद्रीय बिंदु की तरह शामिल किया गया है। और मुझे लगता है कि हम लोगों को, जो हम लोग inclusion और डाइवर्सिटी की बात लगातार करते हैं, इसे थोड़ा सा ध्यान से देखना चाहिए। परीक्षार्थियों को और ज़्यादा ध्यान से देखना चाहिए, क्योंकि अब inclusion यदि राष्ट्रीय जो गठबंधन है एक, उसके नाम का हिस्सा है तो स्वाभाविक है कि उस पर चर्चा होगी, और चर्चा होगी तो परीक्षा की दृष्टि से ये सवाल कभी भी पूछा जा सकता है कि inclusion का क्या मतलब है। तो आज की बातचीत में हम थोड़ी चर्चा इस inclusion पे करेंगे और इस बात पे ध्यान रखते हुए कि राष्ट्रीय राजनीति में अब इंक्लूसिवनेस एक नीतिगत या कम से कम राजनीतिक मुद्दे के तौर पर है। इसलिए किसी भी सजग और सचेत व्यक्ति को उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो ये inclusion, जिसे हम हिंदी में समावेशन कहते हैं, ये समझें कि इसका मतलब क्या है। रोचक बात यह है कि inclusion अपने आप में कोई अतिरिक्त तौर पर परिभाषित चीज होने की बजाय यह एक नीति में भी और अन्यथा भी उपचारात्मक गतिविधि है। जब हम उपचारात्मक कहते हैं तो इसका मतलब है कि रेमेडियल है। Inclusion अपने आप में एक बिंदु नहीं है, एक्सक्लूजन एक दिक्कत है और इस एक्सक्लूजन से पार पाने के लिए, उस एक्सक्लूजन का इलाज करने के लिए, उस एक्सक्लूजन का उपचार करने के लिए inclusion को नीतियों में शामिल करना पड़ता है। हम चाहे एसडीजीज की बात करें, चाहे यूनाइटेड नेशंस की बात करें, लगातार वहां पर डाइवर्सिटी और inclusion, विशेष तौर पर inclusion की बात होती है। लेकिन जैसा मैंने कहा कि inclusion अपने आप में परिभाषित करने की बजाय हमें एक्सक्लूजन को समझना पड़ता है और एक्सक्लूजन के उपचार के तौर पर हम inclusion लेकर आते हैं। तो फिर एक्सक्लूजन क्या है? एक्सक्लूजन अलग-अलग दस्तावेजों में इसकी अलग-अलग परिभाषा दी गई है, लेकिन आसान भाषा में कहें तो मैं कहूँगा तीन बिंदुओं पर ध्यान रखें। पहला बिंदु जो है वह यह है कि जब हम किसी समुदाय, किसी भी समूह, किसी भी व्यक्ति को ऐसी स्थिति में रखते हैं जिस स्थिति में उस व्यक्ति को बराबर के हक नहीं मिल पा रहे होते रिसोर्सेज में, संसाधनों में, तो जब भी किसी व्यक्ति के किसी समुदाय या समूह का हिस्सा होने की वजह से उसे गैर बराबर, अनइक्वल रिसोर्सेज मिलते हैं, तो ये एक्सक्लूजन होता है। इसी तरह से एक्सक्लूजन का जो दूसरा बिंदु है वह होता है कि जब किसी व्यक्ति को किसी भी स्थिति में गैर बराबर किस्म की, हम कहें कि प्रतिनिधित्व मिल रहा होता है, पार्टिसिपेशन, भागीदारी मिल रही होती है, तो यह स्थिति भी दरअसल देखा जाए तो एक्सक्लूजन है। तीसरी स्थिति स्वाभाविक है, इन वजहों से अगर संरचनागत पर तौर पर ऐसी स्थिति पैदा हो जाए जिसमें किसी व्यक्ति को गैर बराबर अवसर मिल रहे हो, तो हमने बताया कि अवसर की बात, भागीदारी की बात और संसाधनों की बात, इन तीन स्तरों पर किसी व्यक्ति को या छोटे समूह को समुदाय या समूह का हिस्सा होने की वजह से गैर बराबरी मिल रही हो तो ये है एक्सक्लूजन। और अगर ये एक्सक्लूजन है तो फिर इसका मतलब हुआ कि ऐसी नीतियां जिन नीतियों में हम बात करते हैं कि एक्सक्लूजन के परिणामों को दूर किया जाए, ऐसे तरीके, ऐसा विचार कि एक्सक्लूजन को हम किन तरीकों से दूर करेंगे, वह स्थिति inclusion कहलाती है। Inclusion जो है वह नीतियों के स्तर पर हो सकता है, inclusion जो है वह सामाजिक प्रतिबद्धता के तौर पर हो सकता है और व्यक्तिगत झुकाव के तौर पर भी हो सकता है। अब यदि देश की मान लीजिए 26 पार्टियों ने घोषित किया, भले ही राजनीतिक वजहों से घोषित किया, राजनीति इतनी बुरी चीज भी नहीं है, कि वे inclusion को, इंक्लूसिवनेस को अपने political प्लैंक का केंद्रीय हिस्सा रखेंगे, तो इससे दो चीजें स्पष्ट होती हैं। पहली बात कि हमारी राजनीति में वो शायद परिपक्वता अब आ रही है कि हम समझें कि समाज को इंक्लूसिवनेस की जरूरत है, और दूसरा शायद राजनीतिक तौर पर ये पार्टियां ये आरोप लगाने की कोशिश कर रही हैं कि जिस सरकार के विरुद्ध या जिस गठबंधन के विरुद्ध वे चुनाव लड़ने जा रही हैं उसकी पॉलिसीज इंक्लूड करने वाली हैं, बहिष्करण करने वाली हैं। दैट अपार्ट, हम लोग जैसा हमने कहा कि हम उसके राजनीतिक विश्लेषण पर फिलहाल नहीं जा रहे हैं, लेकिन जिस बिंदु को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं वह यह है कि आखिर ये inclusion अंतर्राष्ट्रीय जगत पर भी और राष्ट्रीय स्तर पर भी इतना महत्वपूर्ण घटक क्यों हो गया है, और क्या हम लोगों को एक परीक्षार्थी के तौर पर, युवाओं के तौर पर, विद्यार्थियों के तौर पर इस बात को समझने की आवश्यकता नहीं है कि आखिर ये inclusion इतना अनिवार्य क्यों है, हमारी नीतियां इंक्लूसिव होनी क्यों आवश्यक है। ध्यान रखिएगा, inclusion की जो आधारभूमि है, inclusion का जो आधार है जिस पर कि पूरा inclusion बेस्ड होता है, वह यह है कि समाज में सब तबकों के लोग, सब तरहों के तरह के लोग होने चाहिए और उनको बराबरी के हक मिलने चाहिए। यह स्थिति समाज में भिन्न भिन्न तबकों के लोगों का होना, उनको संसाधनों पर, उनको पार्टिसिपेशन, भागीदारी के स्तर पर और उनको अवसरों के स्तर पर समानताएं मिले, ये डाइवर्सिटी कहलाता है। ये पहली बात, पहली बार नहीं है कि जब हम ये देख रहे हैं कि राष्ट्र की नीति के तौर पर डाइवर्सिटी और inclusion की बात हो रही है, बल्कि सही बात तो यह है कि हमारा वो खूबसूरत संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ india, अगर आप उस डॉक्यूमेंट को ऑर्गेनिक तौर पर पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि वह डॉक्यूमेंट इस बात को एनविजाज करता है, वह इस बात का को के बारे में कामना करता है कि हमारा समाज एक डाइवर्स समाज होगा, इंक्लूसिव समाज होगा। इसीलिए उस संविधान में विशेष तौर पर ये प्रावधान किए गए हैं कि जो वंचित समुदाय, वंचित समुदाय कौन है, एक्सक्लूडेड लोग, उनको इंक्लूड किया जाए देश की पॉलिटी में, देश के डेवलपमेंट में, देश की अध्ययन में, देश के तमाम दूसरे विकास में।
2023 में हम इसको पूरे 2023 और 24 कम से कम चुनावों तक इस शब्द को बार-बार चर्चा में देखेंगे। इसलिए मैं चाहता हूं कि आप इसको थोड़ा सा और गंभीर अध्ययन करें। हम लोग डाइवर्सिटी और inclusion पर अपनी चर्चा को जारी रखेंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा, एक बिंदु के साथ बातचीत खत्म करना चाहता हूं कि inclusion केवल इंक्लूडेड या जिनको इंक्लूड किए जाने की कामना की जा रही है, केवल उनके हित की चीज नहीं है। हम लोग जब तमाम किस्म के आ, आ, नीतियों को देखते हैं, चाहे जो किसी भी पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन की नीति हो, आरक्षण की या दूसरी, तो हमारे मन में कभी-कभी ये भ्रम पैदा होता है कि मानो ये नीतियां जिन समुदायों को शामिल किया जा रहा है, जिनको इनका लाभ दिया जा रहा है, केवल उनके हित में है। ऐसा नहीं है। उनका तो स्वाभाविक तौर पर यदि वे वंचित हैं तो माना जा सकता है कि उनका ये अधिकार बनता है, लेकिन उससे महत्वपूर्ण बात यह है कि inclusion पूरे समाज के हित में होता है। यह समाज में सद्भाव की स्थिति लेकर आता है, बराबरी की स्थिति लेकर आता है और समाज का कुल में मिलाकर विकास करने की स्थिति पैदा करता है। इसलिए मेरी अपने तमाम विद्यार्थियों से, तमाम दर्शकों से यह अपील है कि inclusion पर विशेष तौर पर नजर रखें। अब हम आगे थोड़ा सा चलते हैं और उस चीज पर आते हैं जिसके बारे में हम लोगों ने पहले भी चर्चा की थी। और ये चर्चा ये थी कि जब कोई आसपास का घटनाक्रम होगा तो हम उसका विश्लेषण तो खैर करेंगे ही, लेकिन विश्लेषण करने के साथ साथ हम वह चीज भी करेंगे जैसे मेरी टीम ने कहा था के पिन। के पिन का क्या मतलब था? के पिन का मतलब था खबर पर Interviewer की नजर। तो हमने खबर के बारे में क्या बताया? खबर हमने बताया कि I N D I A नाम का एक गठबंधन तमाम विपक्षी दल या बहुत सारे विपक्षी दल मिलकर देश में बना रहे हैं, जो कि 2024 के चुनावों में उम्मीद कर, करते हैं कि वो जो सत्ता है उसको चुनौती देंगे, जो कि उनका राजनीतिक हक है, समझ में आता है। लेकिन एक परीक्षार्थी की दृष्टि से या एक Interviewer की नज़र से हम इस घटना को कैसे देखें? राजनीतिक विश्लेषण अपनी जगह पे स्वाभाविक है कि आपसे राजनीतिक विश्लेषण करने को कहा जा सकता है, यद्यपि सामान्यतः ऐसा कम किया जाता है बड़े इंटरव्यूज में, लेकिन इसके साथ जुड़े हुए कई सारे अकादमिक पक्ष हैं जिनके विषय में आप चर्चा करेंगे या उन पर विचार करेंगे। जैसा एक मैंने कहा कि inclusion पर आप बात करेंगे और अगर inclusion पर करेंगे तो आप एक्सक्लूजन पर भी बात करेंगे। इसी तरीके से आप inclusion के प्रभावों पर चर्चा करेंगे, एक्सक्लूजन के प्रभावों पर भी चर्चा करेंगे। राजनीतिक घटनाक्रम को छोड़ देते हैं, तो लेकिन ये जो तीनों चीजें हमने inclusion की विशेषताएं बताई थी, जैसे कि पार्टिसिपेशन, पार्टिसिपेशन पर अक्सर सवाल साक्षात्कारों में पूछे जाते हैं, चाहे ये विमेंस पार्टिसिपेशन हो, चाहे ये दलितों का पार्टिसिपेशन हो, चाहे ये minorities का पार्टिसिपेशन हो, या फिर ये पार्टिसिपेशन अन्य वंचित समुदाय जैसे कि पी डब्ल्यू डी जो पीपल्स विद डिसेबिलिटी लोग हैं, या सेक्सुअल ओरिएंटेशन से जो एक्सक्लूडेड समुदाय हैं वे हैं। यानी तमाम वंचित समुदायों के पार्टिसिपेशन को लेकर सवाल बन सकते हैं, राजनीतिक पार्टिसिपेशन को लेकर भी और सामाजिक पार्टिसिपेशन को लेकर भी। इसलिए जब आप inclusion पे तैयारी करें तो तमाम किस्म के एक्सक्लूजन्स का एक सामान्य की सामान्य समझ आपके पास होनी ही चाहिए। तो ये कुछ बिंदु आपको दिखाई देते हैं भारत के संदर्भ में, लेकिन ये राष्ट्रीय चुनाव है, इसका मतलब है कि इसके अंतर्राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य भी होंगे। मैंने आपको बताया था कि inclusion क्यों एसडीजीज के लिए भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अगर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स एनविसाज करते हैं तमाम समुदायों के विकास का, तो आपको फिर एसडीजीज को लेकर भी अपनी तैयारी करनी चाहिए। Inclusion यूनाइटेड नेशन की कई सारी संस्थाओं के लिए एक महत्वपूर्ण बिंदु है, तो आपको यूनाइटेड नेशन के संदर्भ में या उसकी उसकी जो अपेक्षाएं हैं मेंबर स्टेट्स से, उनके संदर्भ में भी inclusion को समझना चाहिए। जैसा मैंने कहा कि बहुत विस्तृत क्षेत्र है और अभी अब से लेकर 2024 के चुनावों तक बार-बार इस पर चर्चा होने वाली है, इसलिए मेरी तो सलाह रहेगी कि inclusion को गंभीरता से पढ़ें, समझें, ताकि आपके पास एक विशेष तरीके का जो, जो, जो समझ है वो आपके साथ आपके लिए हितकारी रहे। आपने मेरी बातों को ध्यान से सुना, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हम फिर से किसी नई घटनाक्रम के साथ आपके सामने बातचीत के लिए आएंगे। तब तक के लिए आप इन चीज़ों पर विचार करें। शुक्रिया।